वेलकम स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्माइल 3.0 homework पाँच छः अगस्त 2021 कक्षा दसवीं गणित विषय गणित अध्याय एक, इसका टॉपिक है अपरिमेय संख्याएँ। तो इससे इस homework का हम सारे सोल्यूशन देखने वाले हैं, सारे प्रश्नों का हम यहाँ पर हल देखने वाले हैं, विधिवत इसको समझने वाले हैं, है ना। और जो आपका अपरिमेय संख्या वाला जो टॉपिक है यह आपकी बुक में प्रश्नावली एक दशमलव तीन में मिल जाएगा। मतलब कि यदि आपने इसे एक बार समझ लिया तो आपको प्रश्नावली के और उदाहरण के सारे सवाल इजीली बन जाएंगे, है ना। इसमें इस टाइप के सवाल आते हैं कि सिद्ध कीजिए कि ये संख्या अपरिमेय है, है ना, सिद्ध कीजिए कि संख्या अपरिमेय है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको, है ना, ये सारे सवालों को समझाने वाला हूँ। भलाई थोड़ा सा वीडियो यहाँ पर लंबा हो सकता है, लेकिन यदि आपने, मैं गारंटी दे सकता हूँ, यदि आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया और इन सारे सवालों को समझ लिया तो उम्मीद है आपको सारी प्रश्नावली भी समझ में आ जाएगी। और प्रश्नावली एक दशमलव तीन में मैंने सॉल्व करा दिया हूँ, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। सामने मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना दिया हूँ कक्षा दसवीं गणित N C E R T special course की, आप वहाँ पर जाकर भी देख सकते हैं। तीन तक अध्याय को मैं पढ़ा दिया हूँ, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आगे आपके लिए स्पेशल कोर्स बना रहे हैं, लगातार बना रहे हैं, ताकि आपको कहीं भी दिक्कत न जाए। चलिए अब हम बच्चों वीडियो को बिना किसी देरी के यहाँ पर शुरू करते हैं। आपको ध्यान लगाकर समझना बिल्कुल, ठीक है बच्चों। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है कि परिमेय तथा अपरिमेय संख्याएं पर उनमें अंतर लिखेंगे। तो देखिए बच्चों, हम यहाँ पर लिखते हुए उत्तर, देखिए परिमेय संख्याएं हम किसे कहते हैं? परिमेय संख्याएं हम उसे कहते हैं जिसे हम पी बटे क्यू यानी कि अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। और जहाँ पर जो क्यू है, इस क्यू का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता। यहाँ पर भी वही लिखा है, परिमेय संख्या उन्हें कहते हैं हम जिन्हें पी बटे क्यू यानी कि अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सकते हैं तथा क्यू का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता है। जैसे कि पाँच बटे सात, आठ बटे नौ, चार बटे सात, है ना। जैसे कि देखिए पाँच बटे सात लिखा है, यानी कि हम पाँच बटे सात को अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सक रहे हैं। आठ बटे नौ को भी हम अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सक रहे हैं। चार बटे सात को भी हम अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सक रहे हैं। मतलब कि हम जिन्हें अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर सकते हैं हम उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं। जबकि इसके विपरीत जो अपरिमेय संख्याएं होती है, अपरिमेय संख्या को हम पी बटे क्यू यानी कि अंश बटे हर के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर भी क्यू का मान जीरो के बराबर नहीं हो सकता, है ना। सिंपल से डिफरेंस ये है कि परिमेय संख्याओं को हम पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जबकि हम अपरिमेय संख्या को पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, ठीक है बच्चों। और देखिए अपरिमेय संख्या का उदाहरण दे सकते हैं, करनी दो, करनी तीन, ऋण करनी पाँच आदि, है ना। इनको हम अपरि, है ना, इनको हम अंश बटे हर के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते। सिंपल से डिफरेंस बच्चों ये है। उम्मीद आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब हम प्रश्न दो से जो सारे सवाल आपको दिए हैं कि सिद्ध कीजिए अपरिमेय संख्या है, हम इन्हें समझेंगे, बिल्कुल विधिवत तरीके से समझेंगे ताकि आपको लॉन्ग टर्म तक पता चल सके, है ना, आपको प्रश्नावली सवाल भी इजीली बन जाए।
डियर स्टूडेंट, स्टडी करते वक्त आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि FILO APP लेकर आ चुका है एक ऐसा फीचर जिसके माध्यम से आप किसी भी क्वेश्चन का तुरंत सोल्यूशन पा सकते हैं। फिर चाहे वो क्वेश्चन आपके किसी भी क्लास का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको उसका तुरंत सोल्यूशन मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपका क्वेश्चन यदि ऑन पेपर है तो आप उसका फ़ोटो खींचकर नेक्स्ट पर कर दीजिए, और या फिर आप उस क्वेश्चन को टाइप करके भी नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। आप सिंपली अपना यहाँ क्वेश्चन लिखिए, जो भी है। क्वेश्चन लिखने के बाद आप ये सब ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। एक्सपर्ट्स तुरंत लाइव आकर विद इन सिक्सटी सेकेंड्स में आपका आंसर देंगे। जी सर नमस्ते, जो अपना इंटरनेट है उसका निर्माण किसने किया?
अमेरिका की एक संस्था थी वही मुझे मतलब पूरा नाम तो याद नहीं डीओडी करके थी 1969।
Thank you sir. Description में दी हुई लिंक से आप ऐप को DWNLD कर सकते हो और अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जाइए और DWNLD कीजिए।
सवाल को हम शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों क्या दिया हमें सेकंड क्वेश्चन कि सिद्ध कीजिए कि करनी दो एक अपरिमेय संख्या है। तो बच्चों हम करेंगे क्या, हम यहाँ पर लिखते हैं इसके विपरीत माना कि करनी दो एक परिमेय संख्या है। क्या कर रहे हैं बच्चों हम, हम यहाँ पर ये मान रहे हैं, हम इसके विपरीत मान रहे हैं कि जो करनी दो है एक परिमेय संख्या है, है ना। देखिए हमने यहाँ पर विपरीत मानना है कि करनी दो एक परिमेय संख्या है, हमें लाना क्या है कि करनी दो एक अपरिमेय संख्या है। यदि हम इसे हल करें और हल करने पर हमें प्राप्त हो जाए कि ये परिमेय संख्या नहीं है, मतलब कि हमें सिद्ध हो जाएगा कि करनी दो एक अपरिमेय संख्या है, तो हम इसे विपरीत बनाने की यहाँ पर कोशिश करेंगे बच्चों, ठीक है। इसलिए हमने इसे माना है कि करनी दो एक क्या है, परिमेय संख्या है, हमें इसके विपरीत आंसर लाना है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों देखिए परिमेय संख्या की शर्त क्या होती है, परिमेय संख्या की शर्त होती है कि जो परिमेय संख्या होती है हम उसे पी बटे क्यू या फिर ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या लिखा, हमने करनी दो को परिमेय संख्या माना है, इसलिए हमने करनी, करनी दो को ए बटे बी के रूप में व्यक्त करा है। जहाँ पर देखिए जो जहाँ पर ए तथा बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक तथा बी का मान जीरो के बराबर नहीं हो सकता। कहने का तात्पर्य बच्चों यहाँ पर यह है कि देखिए यहाँ पर देखिए ए तथा बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक है। मतलब कि देखिए, मतलब कि देखिए जो ए है, ए को हम ए से और एक के अलावा ए का खुद के और एक के अलावा किसी और संख्या से भाग नहीं जा सकता है। केवल या तो उसमें ए का भाग ही जाएगा या फिर एक का भाग ही जाएगा, तभी हम उसे कह रहे हैं से अभाज्य संख्या है। अभाज्य यानी कि जिसमें स्वयं का और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता। इसी प्रकार देखिए बी में भी सिर्फ खुद का और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता। यदि उनमें किसी और संख्या का भाग जा रहा है मतलब कि वह क्या है, अपरिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, और परिमेय संख्या की शर्त क्या होती है कि उनमें खुद के और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जाना चाहिए। ठीक है, अभाज्य मतलब कि अभाज्य संख्या है मतलब कि वह परिमेय संख्या है, और यदि वह अभाज्य है मतलब कि वह अपरिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से इसे हम कह सकते हैं, है ना। अभाज्य संख्या है मतलब कि वह क्या है, वह है परिमेय, और यदि वह भाज्य है मतलब कि वह क्या है, अपरिमेय। ठीक है बच्चों, ये इसकी शर्त होती है। तो हमें यहाँ पर ये करना है, हमें इस प्रकार से हल करना है कि हमें इन्हें भाज्य बनाना है, तभी वह अपरिमेय संख्याएँ कहलाएगी। तो आइए हम इसे हल करते हैं आगे बच्चों। देखिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर लिखते हैं दोनों दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन दोनों का हम वर्ग कर देते हैं। तो, तो हम क्या लिखेंगे, देखिए करनी दो, करनी दो का वर्ग बराबर, देखिए ए का, ए का वर्ग क्या होगा, ए का वर्ग बटे बी का क्या होगा, बी का वर्ग यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए हम अगले स्टेप में करते क्या है, अगले स्टेप में हम यहाँ पर इनके कोष्टक को खोलते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पर क्या लिखा है, करनी दो का वर्ग, यानी कि करनी दो गुणित करनी दो। तो देखिए करनी दो गुणित करनी दो बराबर क्या होता है, दो होता है। ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पर लिखेंगे करनी दो का वर्ग बराबर क्या होगा, दो बराबर से। यहाँ पर क्या रहेगा, ए स्क्वायर का ए स्क्वायर रहेगा बटे में बी स्क्वायर का बी स्क्वायर रहेगा। अब हम करते क्या है, हम यहाँ पर तिर्यक गुणा कर देते हैं। ठीक है बच्चों, तो देखिए ए स्क्वायर का गुणा होगा बट्टे के एक से, तो कितना जाएगा, कितना जाएगा, ए स्क्वायर जाएगा बराबर बी स्क्वायर का गुणा होगा दो से, तो कितना जाएगा, टू बी स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर मैंने आपको समझाने के लिए लिखा हूँ, इसे मैं मिटा देता हूँ।
ठीक है बच्चों, तिर्यक गुणा हमने करे। अब हम करते क्या है, यहाँ से हम बी स्क्वायर का मान निकालते हैं। ठीक है बच्चों, हम यहाँ से बी स्क्वायर का मान निकालते हैं तो ए स्क्वायर के बट्टे में टू चल आएगा, क्योंकि जो दो है वह इसके गुणे में है, बराबर के साइड जाकर वह बटे में चल है किसी भी संख्या। तो यहाँ पर क्या होगा, ए स्क्वायर के बटे में दो चले जाएगा। ठीक है बच्चों, आप ये एरो का चिन्ह मत बनाना, मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर बी स्क्वायर का मान कितना है, ए स्क्वायर बटे दो, मतलब कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं यहाँ बी स्क्वायर जो है, है ना, यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर देखिए क्या निकल रहा है अर्थ कि जो ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर का भाग किससे जा रहा है, दो से जा रहा है। ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पर लिखेंगे यहाँ जो ए स्क्वायर है दो से विभाजित है। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ए स्क्वायर है वह दो से विभाजित है, तो एक प्रमेय होता है कि, है ना, तो हम यहाँ पर लिखेंगे प्रमेय से, है ना, तो प्रमेय से, है ना, प्रमेय क्या कहता है, यदि ए स्क्वायर है ना किसी भी संख्या से विभाजित है तो ए भी उस संख्या से विभाजित होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे तो ए भी दो से विभाजित होगा। ठीक है बच्चों, यह आपका शर्त हो जाती है। अब हम करते क्या है इसके अगले स्टेप में, हम अगले स्टेप में मानते हैं, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ए और दो है, तो हम यहाँ पर लिखते हैं माना ए बराबर से टू सी, हम ए के बराबर दो सी मान लेते हैं। अब हम इस ए के मान को, है ना, देखिए हम इसे लिखते हैं यहाँ पर समीकरण एक, समीकरण एक हम इसे दे देते हैं। अब हम इस ए के मान को, ए के मान को समीकरण एक में रख देते हैं। ठीक है बच्चों, हम इस ए के मान को समीकरण एक में रखेंगे तो देखिए बच्चों ए का मान क्या है, दो सी, इस दो सी के मान को हम समीकरण एक में रखते हैं तो देखिए बच्चों यहाँ पर क्या है, ए, ए स्क्वायर है, तो देखिए ए के स्थान पर हमें क्या लिखना है, दो सी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो सी का वर्ग बराबर से, है ना, क्या लिखा है यहाँ पर, ए स्क्वायर बराबर से टू बी स्क्वायर, तो हम यहाँ पर लिखेंगे टू बी स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर अगले स्टेप में कोष्टक को खोल लेंगे बच्चों, तो देखिए दो का वर्ग कितना होता है चार, और सी का वर्ग यहाँ पर सी का वर्ग हो जाएगा बराबर दो बी का वर्ग। अब हम करते क्या बच्चों, यहाँ से हम, यहाँ से हम करते क्या है, बी स्क्वायर का मान निकालते हैं। तो देखो बच्चों बी स्क्वायर मान हमने निकाला, तो देखिए यहाँ पर क्या रहेगा, चार सी का वर्ग रहेगा, जो दो है इसके बट्टे में चले जाएगा। तो देखिए दो चार सी वर्ग के बट्टे में चले गया, तो देखिए यहाँ पर क्या जाएगा, का मान निकालते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर हम सी स्क्वायर का मान निकालते हैं। देखिए यहाँ पर टू बी स्क्वायर के बट्टे में जो चार है वह चला जाएगा। तो यहाँ पर देखिए चार जो है दो से दो बार विभाजित होगा, मतलब कि यहाँ पर देखिए सी का मान कितना, सी का मान आएगा, सी स्क्वायर का मान आएगा बी स्क्वायर बटे दो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बी स्क्वायर है वह दो से विभाजित हो रहा है, मतलब कि बी स्क्वायर में दो का भाग जा रहा है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर लिखेंगे यहाँ जो बी स्क्वायर है किससे, दो से विभाजित है, दो से विभाजित है, तो प्रमेय से क्या होगा, जो बी है भी विभाजित होगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर प्रमेय से जो बी है वह भी दो से विभाजित होगा। अब यहाँ पर समझने वाली बात आती है बच्चों, देखिए यहाँ पर क्या जो बी है वह दो से विभाजित है और यहाँ पर ए भी क्या है, दो से विभाजित है। मतलब कि कहने का तात्पर्य यह है कि देखिए हमने शर्त क्या पढ़ी थी कि जो, जो परिमेय संख्याएं होती है, जो अपरिमेय संख्याएं होती है वे क्या होती है, भाज्य होती है। मतलब कि जो ए और बी है उनमें केवल, उनमें है ना, जैसे कि जो ए है उनमें केवल स्वयं का या फिर एक का भाग जाना चाहिए, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ए में दो का भाग जा रहा है और यहाँ पर है ना बी में भी दो का भाग जा रहा है। ठीक है बच्चों, तो मतलब कि ये क्या होगी, ये होगी भाज्य संख्या है। भाज्य संख्या में स्वयं का और एक के अलावा अन्य संख्याओं का भाग चला जाता है। तो मैंने आपको बताया था यदि संख्या भाज्य है, यदि संख्या क्या है, भाज्य है, तो इसका तात्पर्य यह है कि वह क्या होगी, अपरिमेय होगी। क्या होगी, अपरिमेय होगी। तो यहाँ पर हमें प्रूव हो जा रहा है कि देखिए यहाँ पर हमें प्रूव हो जा रहा है कि जो ए और ए और बी है वे क्या है, हमने देखिए शुरू में क्या माना था, हमने शुरू में माना था कि जो ए और बी है क्या है, से अभाज्य पूर्णांक है, है ना। देखिए तो मतलब कि यहाँ पर सिद्ध ये हो रहा है कि जो संख्या ए और बी है वह क्या है, भाज्य संख्या है। भाज्य संख्या है मतलब कि परिमेय संख्या है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे बच्चों, हम यहाँ पर लिखेंगे, नीचे लिखेंगे कि यहाँ स्पष्ट है कि जो ए और बी है वे क्या है, से अभाज्य पूर्णांक नहीं है, यानी कि से अभाज्य संख्याएँ नहीं है, मतलब कि वे क्या है, भाज्य संख्या है। और भाज्य संख्या है, है ना, और इन दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, दो है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बी का भी गुणनखंड क्या है, दो है, और यहाँ पर ए का गुणनखंड भी क्या है, दो है। इन दोनों को इसलिए हमने लिखा है उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन है, इन दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, दो है। तो देखिए यहाँ पर सिद्ध हो गया कि जो ए और बी क्या है, भाज्य संख्या है, और भाज्य संख्या है मतलब कि ये क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी। तो हम यहाँ पर लिख देंगे अतः करनी दो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, है ना, अपरिमेय संख्या है। और ये हमारा यहाँ पर सवाल जो है वह प्रूव हो जाता है। तो इस प्रकार से बच्चों में सवाल करना था, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर आंसर भी लिख सकते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि हमने यहाँ पर शुरू में क्या करा, इनको विपरीत माना, इन्हें हमने माना कि परिमेय संख्या है, और हमने आखिरी में इनको पलट दिया कि जो सब ये इसकी शर्त पूरी नहीं हो रही कि परिमेय संख्या है, मतलब कि ये क्या होगी, अपरिमेय संख्या हो गई। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आपको सवाल हल करना है। तो उम्मीद आप सभी को समझ में आ रहा होगा, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इसकी सहायता से हम यहाँ पर तीसरे सवाल भी हल करेंगे बच्चों। देखिए बच्चों, तीसरा सवाल हमें क्या दिया है कि सिद्ध कीजिए कि करनी सात एक अपरिमेय संख्या है। ये भी बिल्कुल उसके जैसे सवाल है, यहाँ पर बस आपको संख्या बदली गई है, यहाँ पर आपको करनी दो दिया था, यहाँ पर आपको करनी सात दिया है। तो हम इसे यहाँ पर हल करते हैं। तो बच्चों इसे भी हम उसके टाइप हल करेंगे। तो बच्चों हमने यहाँ पर क्या लिखा, इसके विपरीत हम मानते हैं कि जो करनी सात है क्या परिमेय संख्या है, है ना। हम इसके विपरीत मान लेते हैं कि परिमेय संख्या है और हम आखिरी में इसकी शर्त को असंतुष्ट कर देंगे और हम पालेंगे कि जो करनी सात है वह अपरिमेय संख्या है। तो देखिए बच्चों, परिमेय संख्या होने की शर्त क्या होती है, जो परिमेय संख्या होती है हम उन्हें ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर क्या लिखा, हमने यहाँ पर लिखा करनी सात बराबर से ए बटे बी, यानी कि हम करनी सात को ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहाँ ए और बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक है तथा बी बराबर जीरो नहीं है। मतलब कि ए और बी में स्वयं का और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता है। यदि किसी और संख्या का भाग जाता है मतलब कि वह क्या है, भाज्य संख्या है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम देखिए करते क्या है, इन दोनों पक्षों को हम वर्ग कर देते हैं। तो देखिए वर्ग करने पर देखिए कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, करनी सात का वर्ग हो जाएगा बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा। अगले स्टेप में देखिए हम कोष्टक को खोल लेते हैं, देखिए करनी सात का वर्ग यानी कि करनी सात गुणित करनी सात बराबर क्या जाएगा, सात यहाँ पर आ जाएगा बराबर ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर का ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर तिरक गुणा कर देते हैं। तो देखिए ए स्क्वायर गुणा एक से तो कितना आएगा, ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर का गुणा सात से तो कितना जाएगा, सात बी का स्क्वायर हो जाएगा। हम इसे समीकरण एक यहाँ पर मान लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, हम यहाँ से स्क्वायर का मान निकालते हैं तो देखिए ए स्क्वायर के बटे में यहाँ पर सात आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ए स्क्वायर है वे सात से विभाजित हो रहा है, है ना। तो प्रमेय क्या कहता है, प्रमेय कहता है कि यदि ए स्क्वायर किसी संख्या से विभाजित है तो ए भी उसी संख्या से विभाजित हो जाएगा, मतलब कि ए भी सात से विभाजित हो जाएगा। अब देखिए हमने ए को सात से विभाजित कर रहे तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, अगले स्टेप में ए बराबर सात सी मान लेते हैं। अब हमें इस ए के मान को, हम इस ए के मान को समीकरण एक में रखेंगे। तो देखिए ए बराबर सात सी है, तो देखिए हम यहाँ पर ए स्क्वायर है ना, तो देखिए ए का मान हमने रखे सात सी, सात सी का वर्ग बराबर सात बी स्क्वायर का सात बी स्क्वायर यहाँ पर रहेगा। तो देखिए हम यहाँ पर कोष्टक को खोल लेते थे बच्चों, सात का वर्ग उनचास, सी स्क्वायर का वर्ग सी स्क्वायर बराबर सेवन बी स्क्वायर का सेवन बी स्क्वायर रहेगा बराबर। हम यहाँ पर सी स्क्वायर का मान निकालते हैं तो देखिए क्या होगा बच्चों, सात बी स्क्वायर के बट्टे में उनचास चले जाएगा। तो देखिए उनचास में सात का भाग चले जाएगा सात बार, तो यहाँ पर देखिए सी स्क्वायर का मान कितना आएगा, बी स्क्वायर बट्टे सात। इसे हम ले लेंगे समीकरण दो। ठीक है बच्चों, उम्मीद आप सभी को समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए हम करेंगे कि क्या, यहाँ पर देखिए जो बी स्क्वायर है वे सात से विभाजित है, तो प्रमेय के अनुसार जो बी भी है, बी भी सात से विभाजित हो जाएगा। अब बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि है ना, देखिए शर्त यहाँ पर हमारी असंतुष्ट हो रही है। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ए है और जो बी है दोनों सात से विभाजित हो रहे हैं, मतलब कि ये भाज्य संख्या है, है ना, मतलब कि से अभाज्य संख्याएं नहीं है। से अभाज्य संख्या होने की शर्त क्या होती है कि जो है ना संख्या होती है वे स्वयं और एक के अलावा किसी और संख्या से विभाजित ना हो। लेकिन यहाँ पर जो ए और बी है स्वयं और एक के अलावा सात से विभाजित हो रही है, मतलब कि से अभाज्य संख्याएँ नहीं है। और दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड है सात, मतलब कि यहाँ पर देखिए से अभाज्य संख्या नहीं है, मतलब कि क्या है भाज्य संख्या है। भाज्य संख्या है मतलब कि क्या है अपरिमेय संख्या है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे अतः करनी सात क्या है एक अपरिमेय संख्या है, और ये क्या हो जाता है प्रूव यहाँ पर हो जाता है। इस प्रकार से बच्चों हम सवाल खोल करते हैं। शुरू में हम इन्हें परिमेय संख्या मानकर चलते हैं और आखिरी में हम इन्हें अपरिमेय संख्या के रूप में सिद्ध कर देते हैं। इस प्रकार से बच्चों आपको सवाल यहाँ पर हल करना था। उम्मीद आपसे को आ रहा होगा। यदि आपको समझ में आया तो बच्चों कमेंट करके बता दीजिएगा। ठीक है बच्चों, यह आपका सवाल यहाँ पर हल हो जाता है। चलिए अब हम देखते हैं इसका चौथा सवाल। चौथा सवाल हमें क्या दिया है, सिद्ध कीजिए कि सात करने दो एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, हम यहाँ पर सिद्ध करने के सात करने दो एक अपरिमेय संख्या है, तो हम इसे यहाँ पर हल करते हैं। तो देखिए बच्चों हम यहाँ पर करते क्या है, इनके विपरीत हम ये मान लेते हैं कि सात करने दो क्या है एक परिमेय संख्या है। और परिमेय संख्या होने की शर्त क्या होती है कि परिमेय संख्या को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, मतलब कि हम सात करने दो को ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहाँ ए और बी क्या है सहभाज्य पूर्णांक है तथा बी का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता।
ए और बी सहभाज्य पूर्णांक है, मतलब कि हम ए और बी में स्वयं और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता। यदि किसी और संख्या का भाग जाता है मतलब कि वह क्या है, अपरिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसे आगे हल करते हैं। यहाँ पर आप ये एरो वेरो का चिन्ह मत बनाइएगा, गोले का चिन्ह मत बनाइएगा। ठीक है बच्चों, देखिए हम यहाँ पर करते क्या है, यहाँ से हम करनी दो का मान निकालते हैं। तो देखिए करनी दो बराबर लिखते हैं हम ए बटे, तो करनी दो जो है, है ना, यहाँ पर देखिए अंश में सात है, तो देखिए इधर साइड जाकर वह हर में जुड़ जाएगा, हर के गुणे में आ जाएगा, है ना। तो देखिए क्या हो जाएगा, सेवन बी यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों हमने इसके ऊपर सवाल में पढ़ा था कि जो करनी दो है क्या होती है, अपरिमेय संख्या होती है। देखिए करनी दो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। जब करनी दो एक अपरिमेय संख्या है तो उसके बराबर में वाली संख्या है तो ये वाली संख्या भी अपरिमेय हो जाएगी। सिंपल से इतना सा सवाल है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, है ना, हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, चूंकि करनी दो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, इसलिए ए बटे सेवन बी भी एक अपरिमेय संख्या होगी। अब देखिए दोनों संख्याएं अपरिमेय हो गई, मतलब कि हमें सवाल में क्या दिया था, सात करनी दो, ये भी एक परिमेय संख्या होगी। तो हम यहाँ पर लिखेंगे अतः सात करनी दो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, और यहाँ पर सवाल जो है प्रूव हो जाता है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमें सवाल को हल करना है। आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप ये गोले बोले मत बनाइएगा। ठीक है बच्चों, इसी के जैसे हमारे देखिए लास्ट सवाल भी हमें दिया है, तीन ऋण पाँच करनी पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो हम इसका हल भी यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए बच्चों क्या दिया है कि सिद्ध कीजिए कि, है ना, तीन ऋण पाँच करनी पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो बच्चों हम करते क्या है, इसके विपरीत हम ये मान लेते हैं कि तीन ऋण पाँच करनी पाँच का है एक परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या होने की शर्त क्या होती है कि जो है ना परिमेय संख्या को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, मतलब कि हम तीन ऋण पाँच करनी पाँच को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहाँ ए और बी क्या है, सहभाज्य पूर्णांक है, मतलब कि ए और बी में खुद का और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता तथा बी का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता। अब हम करते क्या बच्चों, यहाँ से हम पाँच ऋण करनी पा-, पाँच करनी पाँच का मान निकालते हैं। तो देखिए ए बटे बी है, यहाँ पर देखिए जो तीन है वे धन का है, इधर साइड जाकर वे ऋण का हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए हम करेंगे क्या, यहाँ पर हम पाँच करनी पाँच वही लिखेंगे बराबर, है ना। यहाँ पर देखिए हम, है ना, लघुत्तम ले लेंगे हम। यहाँ पर देखिए लघुत्तम क्या आएगा, यहाँ पर बी आएगा, बी में बी का भाग जाएगा एक बार, इस एक का गुणा होगा ऊपर के एक तो कितना आएगा, ए जाएगा माइनस। यहाँ पर देखिए बट्टे में एक है, तीन के बट्टे में एक है, बी में एक का भाग जाएगा बी बार, बी का गुणा होगा ऊपर के तीन से तो कितना आएगा, तीन बी यहाँ पर आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर लिखा है ए ऋण तीन बी बटे बी यहाँ पर हमने लिख दिया है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ से हम करनी पाँच का मान निकालेंगे। तो देखिए करनी पाँच का मान हमें निकाला तो क्या हो जाएगा, ए ऋण तीन बी तीन बी के बट्टे में जो पाँच है भेज चले जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, पाँच भी यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए हमने सोल्व करा था कि जो है ना, आपको बताना चाहूँगा कि जो करनी पाँच होती है, करनी पाँच क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। हमने इसके पीछे सवाल में सोल्व करा था कि जो करनी पाँच है एक अपरिमेय संख्या होती है। अब देखिए जब चूंकि जो करनी पाँच है एक अपरिमेय संख्या है, इस पर वाली संख्या है तो ये वाली संख्या भी अपरिमेय होगी, मतलब कि संख्या ए ऋण तीन बी बटे पाँच बी भी क्या होगी, अपरिमेय होगी। अब जब दो, ये जो दोनों संख्या है अपरिमेय है, मतलब कि आपकी तीन ऋण पाँच करनी पाँच भी एक अपरिमेय संख्या होगी। इस प्रकार से हमारा सवाल प्रूव हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको सारे सवालों के समझा दिया हूँ, उम्मीद आप सभी को समझ में आया होगा। गारंटी देता हूँ यदि आपने सवाल को विधिवत समझा है, ईमानदारी से समझा है, तो आपको प्रश्न वाले सवाल भी सम, ईजिली समझ में आ जाएंगे, ईजिली सोल्व करते बन जाएंगे। यदि आपने वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो आप कमेंट में करके बताइए मुझे पूरा, है ना, है ना, है ना, तो कमेंट करके बताइए कि आपको समझ में आ गया है, क्योंकि बच्चों बहुत कम ही बच्चे होते हैं जो कि सवाल को समझते हैं। यदि आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है मतलब कि आपने पूरे सवाल को समझ, समझ लिया है, मतलब कि आपने, आपके मन के अंदर जिज्ञासा है कि हम पढ़ाई कैसे करें, मतलब कि आप इसका अर्थ ये है कि आप इस वर्ष टॉपर बनने वाले हो, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। यदि आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है, यदि आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो आप कमेंट करके बताइए कि आपने वीडियो को यहाँ तक देख लिया है और मैं टॉपर बनने वाला हूँ। बिल्कुल आप यहाँ इस साल टॉपर बनने वाले हो और टॉपर बनने की तैयारी में हम आपको इस चैनल पर तैयारी करवा रहे हैं। ठीक है, उम्मीद आपको कुछ समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।